कुछ पालेना जीत नहीं है और कुछ खोदेना हार नहीं है केवल समय का प्रभाव है और परिवर्तन ही प्रकृती का स्वभाव है राधी राधी शर्मा जी की कहानी चैनल पर आप सबका हार्दी खार्दी स्वागत अभीनन्दन आप लोगोंने अक्सर देखा होगा कि लोग पैरों में काले रंग का धागा बानते हैं आज के समय में लगबग हर कोई काला धागा बान कर रखता है चाहे वो लड़का हो या लड़की कहा जाता है कि पैर में काला धागा बांदने की परंपरा आज की नहीं बलकी प्राचीन काल से चरी आ रही है कुछ घरों में जैसे किसी बच्चे के जन्म होने पर उसके कुछ समय बाद उसके पैरों में काला धागा बांदेते हैं लेकिन आज के समय में अगर किसी से पूछा जाए कि पैर में काला धागा क्यों बांधा जाता है तो अधिकतर लोगों के पास इसका उत्तर नहीं है काला धागा हमें बुरी नजर से बचाता है लेकिन इसका बहुत ही कम लोगों को पता होता है आजकल लोगों के लिए काला धागा बांधना एक फैशन सा हो चुका है कई लोग इसे नजर हटाने के लिए पहनते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि काला धागा पहनने से नुकसान भी हो सकता है घर में दरिद्रता आ सकती है मानसिक तनाव की परिस्तियां बन सकती हैं आज हम आपको बताते हैं कि किस राशी के लोगों को काला धागा नहीं पहनना चाहिए नमबर एक व्रिष्चिक राशी व्रिष्चिक राशी का स्वामी मंगल होता है इस राशी के लोगों को काला धागा भूल कर भी नहीं बांधना चाहिए इस से मंगल का शुब नहीं बलकी व्यक्ति पर अशुब प्रभाव पड़ता है इस वज़े से इस राशी के लोगों को काला धागा नहीं पहनना चाहिए मंगल देव के नाराज होने से घर में दरिद्रता का वास होता है इसलिए व्रिष्चिक राशी के लोगों को लाल रंग का धागा धारन करना चाहिए नमबर दो मेश राशी मेश राशी का स्वामी भी मंगल है इस सक्तिशाली ग्रह को काली चीजे बिलकुल पसंद नहीं है जब भी कोई मेश राशी का जातक इस धागे को धारन करता है तो उसके जीवन में positivity कम होने लगती है और negativity बढ़ने लगती है और जातक के जीवन में बुरी शक्तियां हमला करने के लिए सक्रिय हो जाती हैं काला धागा धारन करने के साथ ही जीवन में सुक और शांती का अभाव भी होने लगता है इसलिए ये दो राशियां सावधान रहें काले धागे की बजाए लाल रंके धागे का प्रियोग करें और फिर देखें इसका प्रभाव तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक को शियर करें कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि ऐसी ही मोटिवेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले धन्यवाद